तो इसका नाटिफिकेशन जो है वो रिलीज हो गया है आई थिंक इसका जो ऑनलाइन फर्म है वो भी 12 फर्वरी से स्टार्ट हो गया है ठीक है तो यदि आपके पास में आई टी डिपलॉमा हो रिलेटेड ट्रेट से तो आप इस फर्म को बिल्कुल जरूर भरियेगा और इस में क्या होगा सबसे पहले आपकी अप्रेंटाइस ट्रेनिंग कराई जाएगी रिलेटेड टू और ट्रेड ठीक है जैसे आप फिटर से हैं मेकैनिक्स मेकैनिक हैं मसीनिस्ट हैं इलेक्टोनिक्स हैं ठीक है तो जिस परकार से आई टी आई में ट्रेड्स होती है उसी परक परकार से दिया जाता है उसी परकार से आपको मिलेगा जैसे आपको 10,000 रुपए दिया जाए तो आपको 10,000 रुपए मिलेगा 15,000 रुपए दिया जाए तो 15,000 रुपए मिलेगा अगर आप लोग यह सोचेंगे कि इसमें कोई नहीं कोई पेमेंट नहीं मिलेगा तो गलस तो फ्रेंट से कुछ नहिंए, जैसे आपने अगर करने के बाद कहीं private से किया हो या कोई सरकारी सर्दस्था से किया हो तो आप इस फॉर्म, टारेक्ट आप इसे apply करिएगा ठिक है आप यह form जो है वो अप्रेंटास करने वाली इस candidate के लिए ही है है अगर आप कर चुके अपरेंटाइस तो आप इस फॉर्म को बिल्कुल भी मत परना ठीक है क्योंकि इसमें भी आपको परेंटाइस कराए जाएगा रेलेटेट टू ठीक है तो क्या होगा जैसे आप आई कर चुके हैं आई करने के बाद में आप किसी कंपनी में जाएंगे मतलब यह होता है कि अप जिस ट्रेट्से जितने भी बर्क होते हैं उन्हें हम किस करेंगे उसकी ट्रेणि मोवापby आपको दी जाती है ठीक है तो आपको पहले सां कर चुके हैं तो इसी परकार से इंडियन एरफोर्स में भी एपरिंटाइस के लिए ओनलाइन फ़र्म आये हुए हैं और अगर आपने अभी तक हो गया है आपका application being 28 January 2022 से start हो गया था और last date है आपकी 19 February ठीक 19 February 2020 इसकी last date है friends आप लोग ये भी बात याद रखेगा और ये January में 28 January को आ गया था और last date 19 February है इसकी और complete form last date आपके 19 February है आप लोग इससे जल्दी से जल्दी भड़ लीजेगा और written and practical exam आपका एक से तीर मार्च के बीच में आपका written exam हो जाएगा ठीक है जिसे हम लोग written exam या आप जिस ट्रेट से करते हैं उसी ट्रेट से related आपको practical कराया जाएगा अगर आप practical में सिलक्ट हो जाते हैं तो आप अप्रेंटाइस में अलोट हो जाएंगे ठीक है आप ट्रेनिंग के लिए चले जाएंगे और इसमें आपको पेवेंट भी मिलेगा ठीक है उसके बाद में written exam हो जाएगा written exam होने के बाद में आपका हुआ झाएगा और मेर्ज निस्ट आपका 17 मार्च दो हजार बैस dette आ जाएगा कि सत्तरा मार्च को आपकी मेरूड़ contour या नहीं हो एन ठीक है और आपका जो कोर्स है बो हम को ऑनलाइन करने के लिए चाहे वह जर्णल हो चाहे वह चाहे वह ऑवीशे हो चाहे वह यह चाहे वह रिक्तल अपर जेपर आप बाद क्रमाइब कर लेते तो अब इस परकार से मिलता आ रहा है उसी परकार से या going मिलता है 5 यह नहीं पर्फेसर के लिए तो आपका मिनिममं 50 परसेंट मार्क आपके 12 में होने चाहिए and ITI certificate में भी आपके लगबग में 65% मार्क होने चाहिए ठीक है तब ही आप eligible हो इस फॉम्पू भरने के लिए ठीक है और trade की बाद कर लेते हैं अगर आप post है अच्छी खासी post है तो 80 post है इसमें और trade की बाद कर लेते हैं तो machinist है seat metal है welder gas and elect है उसके बाद mechanic radio radar aircraft है और carpenter है electrician है और panter है plus fitter है ठीक है तो fitter के लिए आपे 26 vacancy आई हो ही है और एक vacancy है पेंटर general के लिए electrician के लिए electrician aircraft के लिए 24 vacancy है carpenter के तीन vacancy है और mechanics radio radar aircraft के लिए 9 vacancy है आपकी होने वाली है ठीक है और welder gas and elect के लिए आपकी 6 vacancy है seat metal के लिए 7 vacancy है तो इसकी जो detail है वो मेरी telegram group पर मैंने इसका notification है वो share कर दिया है अगर आपने telegram group पो जाइन नहीं किया तो इससे video के description में एक link दी होगी telegram group की आप उसे click करके आप मेरी telegram group पो जाइन कर लाए और आप मेरी telegram group के हिस्सा बन जाए यानि कि मेरे member बन जाएंगे और आप सबसे पहले update आपको वहाँ पर मिलता रहेगा ठीक है ठीक है तो उसके बाद आप मैंने share कर दिया तो आप लुग फुल जानकारी उस पर भी पढ़ सकते हैं ठीक है तो फ्रेंट्स आसा करता हूं कि आपको वीडियो फ़संद आया होगा वीडियो फ़संद आया हूँ तो लाइक जरू करके जाएगा और यदि आप चैनल पर नई हूँ तो चैनल को कर देना सबस्क्राइब ठीक है तो फ्रेंट्स जहेंजा बारत बंदे मात्रम